कि हलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक अगेन ओन यूट्यूब चैनल फिजिक्स बाई श्री राम सर्थ सो बच्चों हम 2024 में जो बोर्ड एक्जाम अफेर मार्च में है उसके लिए हम लोग क्रिपेशन कर रहे हैं बाई सॉल्वीं दा प्रीविए शिर कोश्चन एंड एंड एं मैं एक्स्ट्रा इसमें साइड में यहां पर बताए देता हूं कोश्चन के साथ कि इसमें क्या कंसेप्ट क्या बात यूज हो रही है और साथ में हम सीख लेते हैं कि कैसे हमें आंसर वोड एक्जाम में लिखना है क्या स्टेप्स होने चाहिए क्योंकि अल्टिमेटली तो इसमें पर एक्जाम में कोश्चन से आने हैं तो हमने से सप्टर मावा है पीछे के कुछ काफी हमने कर लिये और आगे भी हम कर रहे हैं इसी तरह से अम पूरी की स्कुर्ण को करेंगे पर आहे-ओ आप लोग भी एंजॉइ करेंगे इन को साथ साहर करके तो चलते हैं बच् the electric field E due to a point charge due to any point charge near it is defined as मौब बेट रोगा कि अगर हम इसके उपर vector लगा दे E vector is defined as E vector equals to limit q tends to 0 f by q where q is the test charge यहाँ पर यह जो बच्चो इस small q है यह small q क्या है बच्चो यह है test charge and f is force acting on it और f जो इस test charge पर act करने वाला force है what is the physical significance of limit q tends to 0 तो हमें यह पूछा है बच्चों कि यह जो word इनों ने लिखा हुआ है कि q tends to 0 मतलब q बहुत छोटा है तो सबसे पहले देखो बच्चों यह electric field intensity को इनों ने define कर रखा formula तो हम इसका थोड़ा definition भी लिख देते हैं तो बच्चों electric field intensity अगर वो बोले या फिर simply electric field भी बोले तो आपको same ही चीज़ लिखनी है simply electric field भी अगर बोलता है question के अंदर तो बात एक ही है बच्चों तो यहाँ पे क्या होता है यह जो electric field intensity या simply electric field जो है इसके हमें definition लिखनी है तो यह क्या होता बच्चों तो जैसे यहाँ पे एक charge ले लिया हमने यह कोई charge है बच्चो capital Q अब इसके surrounding में यह क्या है electric field create करता है अब मुझे इस point पे इसके electric field की checking करनी है measure करना है तो यहाँ पे हम एक small Q charge रखेंगे और वो small Q बच्चों बहुत छोटा होगा इस capital Q से यह जो capital Q है बच्चों इसको हम बोलते है source charge क्योंकि यह वो है जो field creator है जिसका field हमें पता लगाना है और यह जो छोटा Q है यह उस field को testing करने के लिए है पता लगाने के लिए इसको बोलते है test charge तो यह जो test charge है source से बहुत छोटा होना चाहिए इस question का mainly इनोंने यही पूछा हम से कि limit Q test to 0 का मतलब यह है कि यह test charge जो है small Q जो है यह बहुत छोटा होना चाहिए तो यह भी reason हम समझेंगे अच्छे से मैं आपको एक diagram से इसको समझाऊँगा तो पहले तो हम यह देख लेते हैं कि जैसे हमने यह test charge रखा तो हम देखते हैं अच्छा बचो यह test charge positive ही लेते हैं तो इसका रीजन आपने देखा हुगा पहले हमने question solve किया था attraction between two bodies x y y z previous lecture में तो हमने वहाँ देखा था कि attraction दो case में हो सकता है बोडी यह तो चार्ज है दो बोडी यह तो अपोजिटली चार्ज है प्लस एक प्लस एक प्लस एक माइनस पर यह एक बोडी पे तो चार्ज है चाहिए प्लस हो या माइनस हो और दूसरी तो टेस चार्ज हो मैं positive लोंगा उसके बीचे reason है क्योंकि चार्ज बोडी मुझे लेना है क्योंकि otherwise अगर मान लो कि मैं सोर्स चार्ज अगर मैं negative ले लेता हूं या मैं न्यूट्रल भी ले लेता हूं तो भी यहां पर attraction हो सकता है अगर यह मैं neutral बोडी ले लूँ न तो यह क्या करेगा capital Q अगर यह plus का है तो इधर minus induce कर देगा इधर plus induce कर देगा और इसको attract करके force लगा देगा तो यह neutral बोडी पे भी force लगा देगा तो इसलिए हम क्या करते है तो इसलिए repulsion is must उसी से पता चलता है कि body के उपर charge है या body neutral है एक चेक्ट कहानी वहीं ची समझाती है चलिए हम definition पर चलते हैं तो हमने positive test charge यहां पर रख दिया छोटा सा अब यह source charge इस पर force लगाएगा बच्चों source charge क्या करेगा इस पर force लगाएगा तो हम force को calculate कर लेंगे और उस force में stress charge से divide कर देंगे मतलब एक तरीके से force per unit positive test charge में निकाल लेंगे तो बटा electric field intensity है जाएगी तो simple definition है जिसे आपने देखा यहां पे तो हम लोग क्या करेंगे पपले यह force calculate कर लेंगे और यह जो test charge पर फोर्च लग रहा है ना उसमें stress charge से divide कर देंगे तो हमारे पास यहां पर यह एक्रेक्टरी फिल्ट इंटेंसिटी का formula आ जाएगा बट यहां पर यह test charge small q है यह टेंस टू जीरो होना चाहिए और बहुत छोटा होना चाहिए इस question का man यही part है कि यह छोटा क्यों होना चाहिए तो वो भी हम देखेंगे तो पहले definition यहां से लिख देते हैं यह हो गया force per unit charge तो ऎधे लिख देखेंगिन पोस्ट इन पो जङए पोर्ष्ट पर अजिए पो स्थी पोसिति एस ओल्ड उर्ट पोसितिव टेस्ट चार्ज इस डिफाइंड एज पोर्स पर यूनिट पॉजिटिव टेस्ट चार्ज सिंप्ली इस की डेफिनिशन हो गई किसी पॉइंट पे पॉजिट पर यूनिट चार्ज पे जो फोर्स लगता है वो हमारे पास E हो गया इस डाइग्राम में आप देख रहे हैं तो आप बच्चों इस फ़स्ट केस में फ़स्ट डाइग्राम को देखिए यह आपका कैपिटल क्यों है जो इन गोला दिख रहा है इस फेर जो धिख रहा है इसके उपर ये जो चार्ज है यहापका capital Q है जो इस तरह से फैला हुआ है कुछ यहाँ पे है कुछ यहाँ पे है और यह क्या कर रहा है इसके 4 तरफ in different points पर frame कर रहा है जैसे यहाँ पे कर रहा है अब यहाँ पे मैंने Q not charge रखा Q not बोल लो या Q बोल लो small Q तो अब क्या होगा कि यह small Q इतना छोटा है कि यह बहुत छोटा होने के कारण इसके चारों तरफ इसका खुद का फिल्ड काफी वीक होगा और यह जो source charge है ना इस source charge को यह इतना strongly attract और रिपोयल करके list up नहीं कर पाएगा क्योंकि यह खुद बहुत छोटा है हलांकि दो चार्जे जब होते हैं तो force equal and deposit लगता है जैसे अर्थ जो है यह small and mass जैसे हम लोग है यह अर्थ है और यह मैन है तो ऐसा नहीं कि छोटा वाला कम force लगाता है अर्थ हमें जितने force से खींशती है हम भी अर्थ को उतना ही force से खींशते हैं तो force एक ऐसी चीज़े जो इस बात से decide नहीं होती कौन बड़ा कौन छोटा क्योंकि वो तो दोनों की mutual property है लेकिन उस force के कारण जो effect आता है जैसे हमारे उपर जो force लगता है उससे हम नीचे जाते है building से अगर हम ऊच जाए तो अर्थ का gravity force में खींच के नीचे ले जाएगा लेकिन हम जो अर्थ पर हम भी उत्ता ही लगा रहे है अब मान लों कि किसी का mass 60 kg है और उस पर 10 g से multiply कर दे 600 newton का force लग रहा है तो उसको नीचे खींच के ले जाएगा तो अर्थ पर भी तो 600 लग रहा है लेकिन अर्थ के पर फरग नहीं पड़ेगा वो खिचके ओपर नहीं आएगी क्योंकि उसका mass इतना ज़्यादा है कि उसका inertia इतना ज़्यादा है उस पर acceleration negligible रहेगा similarly ये charge body काफी heavy है तो force तो ये दोनों एक दूसरे पर बराबर लगा रहे है बट ये disturb नहीं होगा कि ये charge काफी ज़्यादा mass रखता है इसके comparison में तो जो force की feeling आएगी वो इसी पर आएगी दूसरा वाला कोई खास disturb होने वाला नहीं बर second case में अगर माल लो कि ये जो charge है ये वाला second जो test charge है ये test charge छोटा ना लेके बढ़ा ले ले काफी अच्छा तो अब ये अगर बढ़ा हो गया तो ये भी strong field create करेगा तो अब strong field create करेगा तो उसमें क्या होगा कि ये जो charge है इसको खीच के अपनी तरफ लियाएगा क्योंकि force अब काफी strong है पहले तो ये इसके इसको हम बोलते हैं इस negative को अपनी तरफ खीच के लियाएगा तो charge distribution will change देखो कोई भी जो electric field create होता है कोई भी charge के चार्ज के चार्ज तरफ जो electric field create होता है वो इस बात पर depend करता है कि वो charge distribution कैसा है वो spherically distributed है या linearly है या वो किस point पे कैसे उसके according ही उसके चार्ज तरफ field बनता है जैसे हम यहां मान सकते हैं कि यह charge uniformly है तो इसके चार्ज तरफ same side field बनेगा लेकिन अब इसमें देखें तो इधर तो बहुत strong field बनेगा लेकिन इधर तो weak field बनेगा क्योंकि charge तो यहां पर इखटा होगा इस reason के हंदर आगे तो चार्ज का distribution जब बदल जाता है तो उसके चार्ज तरफ जो field है वो field का भी value और उसका भी हम कह सकते हैं distribution बदल जाता है तो अगर test charge बहुत छोटा होता है तो source को disturb नहीं करता source charge के distribution को disturb नहीं करता लेकिन अगर test charge ही बहुत बढ़ा हो जाएगा तो जिस field को major करने के लिए चले थे उसी को change कर दिया तो ultimately logic यह है बच्चों यहां पर हम लोग answer यह लिखेंगे if small q is large if small q is large not small q tends to zero ऐसा नहीं है not very small then then it will disturb the distribution of source charge यह source charge के distribution को ही disturb खर देगा due to that due to that electric field electric field created by source charge will get modified आप simply यहां पर देख सकते हैं कि अगर मैं यहां पर बनाओ field जैसे यह मानलों एक field lines बना रहा हूं मैं कुछ इस तरह से कुछ field का ऐसा variation है एक जैसा सा सेम सेम सा यह electric field का variation है लेकिन अब क्या होगा अब यहां field बहुत ही strong हो जाएगा इस zone के अंदर तो इस point पर मानलो इस point पर electric field पहले suppose करो hundred newton upon column था और वो इस point पर change हो गया क्योंकि यह charge इदर जादा इखटा हो गया तो मानलो इस point पर electric field जो है वो change हो करके उसका value ही two hundred newton upon column हो गया बाते नम्मरों से बड़ी आसानी समझ में आती है तो हमें पता है जब यह test charge हम यहां नहीं लेके आये थे थोड़ देर के लिए हम देखें कि जब हम यह test charge यहां नहीं लेके लेके आये थे और आराम से हमने test charge रखा और वो hundred field जो है वो हमने measure कर लिया अगर आप देखें यहां पे तो फिर क्या हुआ कि अगर यह test charge आपने काफी बड़ा ले आए यह test charge आपने काफी बड़ा ले आए तो इस point पर जो filter वो hundred से two hundred हो गया क्योंकि इस charge का distribution ही बदल गया इस पूरे का तो जिसको major करने चले थे उसी को change कर दिया कि यह चीज बहुत बहुत जगा आपको physics में help करेगी जैसे galvanometer, voltmeter वहां पे इस चीज़ें आती है कि galvanometer से हम लो क्योंकि जिसको major करोगी उसको बदल देता है उसका resistance बहुत ज्यादा होता है तो इसलिए उसको हमें shunt लगा के emitter बनाना पड़ता है तो एक्चल में हमरा टार्गेट तो भी से हंडेट न्यूटन अपून कुलाम वाले फिल्ट को मेंजर करना था तो test charge तो हम इसको major करने के लिए लाए थे हम ना कि इसको disturb करने इसको change करने के लिए लाए थे तो फिल्ट ही change हो जाएगा फिल्ट get modified so if small q is very is large not very small then it will disturb the distribution of source charge due to due to that उसके विज़े से क्या होगा बच्चो गेम बदल जाएगा due to that due to that electric field created by source charge will get modified और उससे क्या होगा hence measured field will not be accurate जिस फिल्ट को major करने वह अच्छा नहीं होगा accurate नहीं होगा गलत होगा इसलिए हम चाहते हैं कि भी अग टेस्टिंग के लिए चेकिंग के लिए ला रहे हैं उसको तो बहुत छोटा लाओ और सब्सक्राइब कर देगा तो यह हमें इसका आंसर मिल गया है अब इन्होंने बुलाए कि फिल्ट लाइंस बनाई यह फर्स सेकिंड के केस के लिए तो यहां पर कुछ यह कंसेप्ट है बच्चो बहुत इंपोर्डेंट कंसेप्ट समझ रहे हो आप यहां पर इसको आप कोशन की तरह ना लो एक कंसेप्ट की तरह लो कि यह बहुत इंपोर्डेंट कंसेप्ट आप समझ रहे हो दूसरी चीज आपने यह देखा बच्चो कि फिल्ड पॉइंट टू पॉइंट चेंज होता है तो मैं उस फर्स्ट और सेकंड वाली का जो डाइग्राम हो तो भी हम बना लेंगे इजी है, इलेक्ट्रिक लाइन ने बट अगर इसमें ये बोला है कि हमने देखा फॉर्मूला E इक्वल टू F by Q E का फॉर्मूला E ये तो F हो गया Q into E तो यहां से एक बहुत इंपोर्टेंट फॉर्मूला निकल के आता है F इक्वल टू Q E अब ये बच्चों ये जो फॉर्मूला है ना इसमें ये जो Q है ये पॉइंट चार्ज होना चाहिए मतलब ये पॉइंट पर concentrate होना चाहिए पॉइंट चार्ज और ये जो E है वो क्या है Filled at Point Charge ये Point Charge Location Point Charge की जो Location उस Point पर फिल्ड है बच्चो ये अच्छा कही बार confusion हो जाता है कि ये Q Charge ये फिल्ड क्रेट कर रहा है ऐसा नहीं है Small Q फिल्ड क्रेट नहीं कर रहा है फिल्ड तो क्रेट करने वरा जिसे हमने Capital Q बताया कोई और है Small Q तो उसमें Force फिल्ड कर रहा है तो इसमें जो Small Q है वो Point Charge है और E क्या है उस Point पर फिल्ड का Value है तो इसका मतलब ये होता है कि ये जो चार्ज कुछ इस तरह ये सोर्स चार्ज है और ये Small Q आपका इस तरह से यहां तर डिस्टिबिटेड है ऐसे ये आपका Small Q Point चार्ज नहीं है बलकि यहां तक एक Point पर Concentrated नहीं है बलकि ऐसे Long Distance तक ऐसे डिस्टिबिटेड है अब देखो बच्चो इसमें होगा क्या कि इस Point पर Electric Field मानलो E1 है इस वाले Point पर Electric Field E1 है इस वाले पर E2 है तो इस वाले पर E3 है दूर जाने पर मानलो कम हो रहा है Field कौन के लिट कर रहा है Capital Q तो अब एक बाद बताओ कि यह जो Small Q है यह तो यह पूरा है अब यहां तो Force ज़्यादा लगेगा यहां कम लगेगा यहां और कम लगेगा तो Small Q जहां जहां पर Small Q होँँआ सारे Point पर E तो सेम नहीं है अब जो आप Force निकालोगे Small Q के उपर तो यहां कौन सा वाला E डालोगे यहां पर यह वाला Point का E डालोगे कि इस वाले का डालोगे कि इस वाले का डालोगे हां अगर मालो कि यही सारा Small Q एक ही Point पर होता यह सारा Small Q मालो एक Point पर होता यहां पर छोटी सी जगह में होता Small Q और यहां field E होता तो आप फटाक से क्या करते इस पर फोर्स निकाल देते कि charge into electric field कर देते आप तो इसलिए इस लिए इस पर पार्टिकल पार्टिकल मनलब point charge Q is placed in external electric field E then electricity force act on the particle is QE तो यह पार्टिकल वर्ड इन्होंने इसलिए use किया है कि charge जो है वो extended body नहीं होना चाहिए ज्यादा distance में फैला हुआ नहीं होना चाहिए तो हम लोगों को क्या है कि point charge के लिए लगा सकते हैं या फिर ये field तीनों almost same होने चाहिए वो तब होगा जब ये इस charge से बहुत दूर होगा अगर इस charge से बहुत दूर चले जाओगे तो फिर ये point charge की तरब behavior कर सकता है वो आगे की बात है अब ये आप दियान रखें point charge के उपर लगेगा के दूसरा कि कहीं पर सिर्वें या क्रिए मेंट से सपोस करो कि ये लेक्क्टी भी इक जैसी बना देता हूँ ये लेक्तरी फिल्ड यहां पे जो एक जैसा यूनिफॉर्म एलेक्टरिक फिल्ड है है लाइने के बीच में गैप बराबर दिख नहीं है ग्यांद्रीन बच्छों हंड्रेड न्यूटन अपोन कूलाम का फिल्ड ही तो वैल्यू है इसका और प्लस एक्स के अलोंगा मतलब आईकेप में है बच्चों में बड़ा देदीर समझा रहा हूँ क्योंकि ये कंसेटर फिर यही बार बार यूज होंगे कोश्चंस में अब दिमाग में याता है कि यार ये फिल्ड क्रियेट किस ने किया तो वो यहां पर अनिस्पेसिपाइड है पतला इनोंने नहीं बताया इसे हो सकता है यहां पर कोई इस तरह से एक शीट होगी मेटल की और इस पर बहुत सारा प्लस चार्ज होगा और ये जो प्लस चार्ज होगा इसने ये फिल्ड क्रियेट किया है तो जो जो रही नहीं है ये सोर्स आपको दिखाए इस ही कोश्चं में सोर्स आपको कई बार नहीं देगा कि वो फिल्ड फिल्ड दे दिया source छिपा दिया अब क्या होगा कि एक small q charge यहां लाके रखते हैं तो पहले हम point charge है plus q nature का लाके रखते हैं और उस plus q का value हम ले लेते हैं simply समझना आपने concept तो वो plus का 2 कुला हम है और दूसरा एक charge लाके रखते हैं यहाँ पे negative वाला minus का 2 कुला हम तो यहाँ पे जो charge है दो टाइप का रख सकते हैं अपन positive negative दो टाइप का होता है अब formula लगाते हैं यह वाला f equal to q e वाला तो f equal to q e इसको q1 बोल देते हैं इसको q2 बोल देते हैं plus वाले को q1 बोल दिया minus वाले को q2 तो f equal to f1 निकालने पहले q1 e e तो बेटा सेम है सब जगे इसलिए तो q1 कितना है plus का 2 कुलाम और e कितना है e इस point के उपर सारे point पे e का value सेम है direction सेम है तो e है hundred newton upon कुलाम और e किदर है i cap में तो यह vector equation है direction अपने आप आएगी तो यह आ गया 200 200 कुलाम से कुलाम बिटा कट गया तो 200 newton का force आ गया और यह plus i cap में आ गया plus i cap का मतलब है कि जिदर electric field है उदर ही यह force आ गया उदर ही यह force आ गया जिदर field है उदर ही force लेकिन इस minus वाले को उल्टा हो जाएगा f2 तो यह है q2 e अब q2 कितना है minus का 2 कुलाम और e कितना है e तो वही है 100 newton upon कुलाम किदर है i में यह तो फिर कुलाम से कुलाम कट गया तो 200 तो magnitude आ गया और minus को i को दे देंगे तो minus i के है यह direction आ गयी अब force की direction किदर है minus i में और field किदर है plus i में तो इदर लगा तो इससे क्या बात समझ में आई कि अगर आप कोई भी positive charge electric field में होगा तो उस पे force electric field की direction में लगेगा लेकिन अगर negative charge को electric field में रखोगे तो उस पे force electric field के ultra direction में लगेगा opposite direction में तो यह second important point है if charge q is positive then force vector is in the same direction is in the same direction of field vector अगर बेटा charge positive है तो force की direction force vector की direction field vector की direction में होगी बड़ इफ charge q is negative तो फिर force vector जो है force vector जो लगेगा वो किदर लगेगा opposite direction opposite direction of field vector field vector के ultra direction में force लगेगा तो simply याद रख लें कि positive charge पे force field की direction में लगता है और negative पे field के opposite लगता है तो यहाँ पे हमने electric field की definition समझ ली जब कई बार होता हैं कि sir question करा रहे हैं theory तो बटा theory में जहां जुरत लगेगी जहां important मुझे लगेगी जितनी जुरत लगेगी मैं उतनी अच्छे से बताऊंगा theory भी derivation भी सब चीज कराऊंगा इसके अंदर मतलब आपको यह कर लिए तो आपके अच्छे marks आने ही है कोई नहीं रोग सकता क्योंकि हम को छोडेंगे यह नहीं questions के माद्यम से इन questions के तुरों we will not left anything everything we will cover जहां concept involved हो जाएगा मैं आपको concept भी समझाऊंगा क्योंकि concept को धीद्रे समझाना इसलिए important है बच्चों कि फिर उसी concept पर कहीं सारे question बनते हैं जो चुटकियों में होते हैं तो इलेक्टरी फिल्ड की definition पर हमने लिख लिए और मैंनली जो question में हमसे पूछ रहेते हैं अब बोर्ड exam के अगर हम बात करें तो भाई यह जब एक रटलो मिल्कुल फिट कर लो दिमाग में इलेक्टरी फिल्ड की direction पहले पता लगाओ किदर है फिर उसमें देखो कौन सा चार्ज रखा है पॉजिटिव रखा है तो फोर्स जिदर फिल्ड है उदर लगेगा नेगेटिव रखा है तो फोर्स फिल्ड जिदर है उसके पांसर था इनसेंसे बोला था कि पॉल्स क्यू चार्ज है प्लिएटर दइंजीरू यह ट्रेटर देंजेरू दिया है प्लस क्यू का मतलब यह डि ट्र देंजेरो आप तो ईälle में होता पॉजिटिव के कारण फिल्ड लाइन से उससे बाहर निकलती है क्योंकि पॉजिटिव के कारण फिल्ड किदर होता है आवे फ्रॉम दा चार्ज कोई भी सोर्स चार्ज अगर पॉजिटिव नेचर का है यह सोर्स है जो फिल्ड क्रियेटर है फिल्ड क्रियेटर अगर पॉजिटिव नेचर का है तो उसके कारण फिल्ड जो है वो अवे फ्रॉम दा चार्ज होगा अब आपको 2D में लग रहा हुगा कि यह लाइन ने तो यह से सरकल फॉर्म में है इसा लगता है बट ऐसा नहीं है यह लाइन इस स्पेरिकल फॉर्मेट में स्पेरिकल स्यमेट्री के फॉर्म में तो यहां पे हम अगर अके लाइन फॉर्म चार्ज है और फॉजिटिव है तो फिल्ड लाइन स्केसाई होगा । यह सारी आपको दिख रही है यह इस फिर की रेडियस बन रही है यह स्फिर है not circle 3d में बत्च होगी तो इसकी रेडियस के लूंग जा रही है तो हम बोल सकते हैं अगर positive charge है तो फेल लाइनस कैसी होगी radially outward radius के लूंग होगी और बाहर की तरफ जा रही होगी outward और कैसी होगी यह लिखना एक्जाम में spherically distributed spherically distributed किस form में distributed होगी 3D में spherically distributed तो यह positive वाले के करण lines होती है अब बेटा negative वाले करण बनना बड़ा असान काम होगी है क्योंकि positive charge के करण देखो आप लोग ने एक चीज़ दिहान अकना आप लोग इसको mix मत करना force और field को देखो एक तो होता है field creator एक चीज़ तो होती है कि field create कर रहा है कोई source charge तो उसका field किदर होगा और एक होता है उस field में जब कोई आएगा तो force किदर field करेगा तो जैसे यहाँ पे क्या है यहाँ पे जो बात है वो यह है फिल्ड यह plus q जो है यह field create कर रहा है तो इसका field किदर होगा तो इस plus वाले charge का जो field है वो away from the charge होगा उसको check करने का तरीका क्या है किसी भी point पे अगर आपको यह पता लगाना है कि यह इसका field किदर होगा तो वाए एक छोटा सा positive charge एजियूम करके देख लो उस पे देखो force किदर लगता है उदर ही field होगा तो अगर आपको यह पता लगाना है कि यहार इस point पे field किदर होगा इसके कारण इस वाले charge plus q के कारण field किदर होगा यह plus q है इसके कारण field किदर होगा तो वाए एक छोटा सा positive charge एजियूम कर लो और देख लो उस पे force किदर लगता है जिदर force लगता है उदर ही field होगा इसलिए positive charge जब भी होगा उसका field उससे अवे होगा अच्छा negative का भी तरीका तो यह ही है चेक करने का कि माल लो आपका यह जो पॉजिटिव नेचर का नहीं है बलकि कैसा है negative nature का तो ज़राब आप फिल्ड लाइंस बनानी है तो आपको क्या करने पहले field किदर होगा इसका field किदर होगा तो फिर आप एक छोटा सा positive charge रख दो कहीं पे भी और देखो force किदर लगीगा तो भाईया यह source नेगेटिव है यह source charge जो है वो नेगेटिव है तो भाईया यह तो इसको अट्रेट ही करेगा ना तो यह इसको जिदर force लगाएगा मतलब किसी भी पॉइंट पर फिल्ड की direction चेक करनी हो किसी भी पॉइंट पर इलेक्टरी फिल्ड की direction चेक करनी हो तो उस पर च्छोटा सा positive चार्ज जून कर लो और देखो फोर्स किदर लगेगा तो इस पर फोर्स यह जो source है इसको अट्रेट करेगा तो जिदर force लगेगा उधर ही फिल्ड होगा तो यह भी हम याद रख सकते हैं कि यह positive charge की current field किदर होता है away from the charge और negative की किदर होता है towards the charge तो field lines अंदर आएगी अपकी बार कहां से infinity से तो इसमें infinity पे जा रही है यह line है positive वाले में यह infinity पे जा रही है और negative वाले में यह infinity से आ रही है अब फरक क्या हुआ फरक इतना सा हुआ कि उसमें इसमें आप लिख दोगे बच्चो inward अंदर की तरह और इसमें भी स्पेरिकली डिस्टिबुटेट है इसमें कौन सा सर्कूलरी डिस्टिबुटेट है तो field lines इस फेरिकली फॉर्म में ही distribute होती है point charge की जाओ तरफ अब देखो मैं आपके यहाँ पे किलेट ही कर दूँ कि इसमें भी जाद रखो फिल्ड की direction चेक करनी है कहीं पे भी तो वहाँ एक छोटा सा positive charge रखो गया फिल्ड की direction आपको किसी भी point पे चेक करनी है तो वहाँ एक छोटा सा positive charge रखोगे और देखोगे force किदर लगता है तो उसमें आप एक result पाहोगे कि positive के कारण field away from the charge होता और negative यह तो वही फिल्ड की direction decide करना अब फिर दूसरी बात आती है कि उस फिल्ड में अगर कोई charge enter करता है तो वह force किदर feel करेगा तो अगर उस फिल्ड के अंदर जैसे यह फिल्ड है इस फिल्ड के अंदर कोई charge enter करता है और अगर वह चार्ज अगर positive है तो जिदर फिल्ड है इसके कारण इस point पे फिल्ड कीदर होगा तो positive की कारण भिया field away होगा अगर यह minus q charge है तो इसके कारण फिल्ड कीदर होगा पले towards the charge होगा यह तो वही फिल्ड की direction decide करना यह तो question में दे देगा पहले से नहीं देगा तो ऐसे decide कर लेंगी फिर कहेगा कि इसमें अगर मैं positive charge र तो फिल्ड की direction decide करना दूसरा इस टेप फिल्ड में जब charge को रखते हैं तब force किदर लगेगा वोगा अच्छे से आप इसको समझ के दिमाग में learn कर लें तो कैसे learn रच सकते हैं positive charge के कारण फिल्ड की direction away negative के कारण towards पहली बाद दूसरा अगर किसी point पे charge को रखेंगे positive charge को त तो फिल्ड की direction में force लगेगा और negative को रखेंगे तो फिल्ड की direction में force लगेगा तो यह lines हमने बना दी है यहाँ पे और कुछ बाते और हमने सीख लिए अब बच्चों वेसे तो आगे हम questions ही कर रहे हैं बच्च मैं देख रहा था कि कोई question मुझे मिले अच्छा सा ताकि मैं उस question के थूँ ही आपको point charge का field समझाओं लेकिन मैं रहे को question ऐसा मिला नहीं तो मैंने यह ले लिया कि मैं इसको समझाओंगा जरूर क्योंकि यह आगे बच्चों use होगा काफी important है तो point charge की करण field निकालना है तो देखो बच्चों let से हमने यह कोई charge Q ले लिया और इस Q charge के क पर आर डिस्टेंस पर कोई point ले लिया पी यह जो point है इसका नाम है पी इस point पे मुझे क्या निकालना है electric field निकालना है due to this point charge तो यह point charge है source जो है यह point charge है अच्चों इसमें क्या एक radial vector होता है radial vector का मतलब यह होता है कि उसकी direction हमेसा center से जो radius निकलती है उसके along होती है जैसे यहाँ से गर हम बात करें यह तो एक radial line है जिसे यह radial line है ऐसे एक प्वाइंट से मैं एक ऐसी line बना दू तो यह भी radial line है जैसे मैं इधर line बना दू तो यह भी रेडियल लाइन है यह रेडियल लाइन्स होती है तो इनको हम बोलते हैं रेडियल डायरेक्शन तो इसमें हम क्या करते हैं कि अगर अगर जो सोर्स चार्ज है जो सेंटर पर मलगते हैं सेंटर पर जो चार्ज है उससे अगर अवे बात करते हैं तो हम इसको लिख देते है प्लस r cap और अगर यही radial direction towards the charge होती है ऐसे तो away from the charge प्लस r cap तो चार्ज की तरफ होगा तो फिर उसको बोलते हैं minus r cap तो यह जो distance से point P का यह r है अब plus r cap का मतलब है कि source से दूर की तरफ जा रहे हैं plus r cap का सीधा सा मतलब है away from the source और minus r cap का यहाँ पे मतलब है towards the source तो यह जो r vector है अगर आप इसको ऐसे लिखते हैं r r cap क्योंकि अभी जो point हम जो position बता रहे हैं वो हम इस point P की बता रहे हैं और इसके respect में बता रहे हैं तो यहाँ पे जो r vector है यह r vector यहाँ पे क्या है यह position vector है बच्चों जिसकी position बताते हैं वहाँ 3 को खतम करना ले जाके जैसे एक बार मैं वापस से बना देता हूँ कि अगर मालो मैरे को इस point P की position बतानी है तो arrow point P पे खतम होना चाहिए और इसके respect में बतानी है तो यहाँ से start होना चाहिए यह simple सी बात है तो position vector है यह position vector of point P with respect to source charge Q तो अब हमें क्या करना है एक arrow बनाना जो P पे खतम होगा और source charge Q से start होगा यह वला और यह arrow आगे जा रहा है जो extend होके R cap बना रहा है तो यह इस तरह से हम लोग यहाँ पे यह बना देंगे अब मुझे इस point P पे क्या निकालना है field निकालना है तो मैंने यहाँ पे क्या करा यहाँ पे छोटा सा test charge रख दिया Q naught and test charge बहुत छोटा होना चाहिए capital Q से अब देखो बच्चों यह दोनों ही point charge है यह भी point charge है और यह भी point charge है और दो point charge के कारण अब मुझे क्या करना पड़ेगा इस पे force निकालना पड़ेगा जो मैंने small Q उजाज रखा है अना चोटा सा उस पे मुझे क्या निकालना है force तो देखो अगर यह plus मैं suppose कर रहा हूँ कि यह plus का है और यह जो charge है तो हम plus का रखते ही है तो इस पे इदर force लगीगा अब electric field की definition पे आते हैं तो electric field की definition जो होती है वो होती है कि कि किसी भी point पे electric field पता लगाना है तो वहाँ पे एक charge रखो point charge उस पे force निकाल लो पहले और force में उस point charge का divide कर दो तो यह electric field आ जाएगा अब बात आती है force निकालने की अब यह जो force है ना बच्चों यह column slow से तो तब निकल सकता है जब दोनो point charge हो बढ़ना तो फिर आपको charge जो होता है उसके छोचोचोचे टुपड़े करके point charges बनाने पड़ते हैं और फिर एक का निकालके बागी का integration करते है पर यहाँ पे तो दोनों ही point charge है तो कोई tension नहीं है column slow लग सकता है तो यहाँ पे यह column slow से force हम लिख देंगे vector form में force की direction किदर है? R-cap में ही है और यहाँ से अपने आप इनका जो sign होता है ना plus minus plus with sign जब आप डालोगी ना यहाँ value यह जो आप Q और Q naught दिख रहे हैं तो यह small Q लिखा इन्होंने तो चलो हम भी इस source charge को small Q ले लेते हैं तो यह source को मैंने small Q ले लिया और test को Q naught ले लिया तो यहाँ पे क्या करना होता है कि यह Q और Q naught है ना यह Q और Q naught यह दोनों के बच्चों सापको with sign value डालने है इसको यह vector form बोलते हैं vector form है with sign with sign डालने से क्या होगा अपने आप इस RKP को plus यह minus direction मिल जाएगी यहाँ जो plus Q और Q naught का sign आप डालोगे वहाँ से अपने आप direction ले ले लेगा आप और आपको साई direction ही देगा force की तो अब यहाँ पर हमने force लिख दिया पूलाम स्लो से क्यों लिख दिया क्योंकि दोनों point charge है अब electric field का formula लगा दिया कि भाईया किसी भी point पर जो electric field होता है वो force per unit charge होता है तो हमने क्या लगा दिया बच्चों यहाँ पर electric field का formula e equal to f by q q naught तो q naught जैसे divide का तो यह q naught कट गया इससे q naught क्या हो गया बच्चों cancel out हो गया यहाँ मैं लिख देता हूं बली यह q naught यहाँ भी था यहाँ भी था पर यह कट गया तो सिर्फ यह बचा हमारे पास वन अपोन फोर पा एपसलन नोग जिसको इस electricity force constant भी बोलते हैं q source charge upon r square अब यह फिल्ड बटा important इसलिए भी है क्योंकि यहाँ आप देख रहे हो एक ही charge आ रहा है और वो कौन है source तो field source की property है बच्चों यह source की strength को समझाती है और जो force देख रहे हो आप इसमें दोनों आ रहे हैं छोटा भी उत्ताई force लगा रहा है बड़ा भी उत्ताई force लगा रहा है एक कुलाम सो कुलाम पर चीपता लगाएगा सो भी एक उत्ताई लगाएगा तो force हमें एक तरीके से force का जो value है हमें यह नहीं समझाता कि कौन powerful है बड़ इसलिए हमने electric field बनाया कि यार इसमें सिर्फ source आना चाहिए टेस्ट नहीं आना चाहिए दूसरा च्छोटा वाला नहीं आना चाहिए जिसके फिल्ड की बात करें वह आना चाहिए इसलिए हमने फिल्ड का concept बनाया तो यह फिल्ड हमने निकाल लिया अगर हमें इसका सिर्फ magnitude लिखें तो फिर हमने cap वेप हटा दिये और mod में बंद कर दिया क्योंकि magnitude तो हमें इसा plus ही होता है तो इस तरह से हमने लिख दिया तो यहां से हमें यहां समझ में आया कि electric field short मैंसे भी देंगे electrostatic force constant के q upon r square यह हो गया तो यहां से हमें एक समझ में आया कि जो electric field है कि इसका point charge का तो point charge का जो electric field वो inversely proportional होता है उससे जो distance होती है उसके square की यह चीज़े में ध्यान रख नहीं है अब इसमें अगर आप r जो है वो 0 की तरफ लेके जाओगे r 0 डालोगे तो e आपका बहुत ज़्यादा हो जाएगा e infinite की तरफ जाएगा r 0 का मतलब तो यह हो गया कि आप उस charge यह क्यों charge है इसके उपर ही पहुँच गए यहीं से measure कर रहे हो r को तो इसके उपर तो किसी भी charge की खुद की location पे field not defined होता है not defined अलब इतना ज़्यादा है कि आप उसका value बताने सकते अच्छा r जब आप बड़ा करोगे आपको पता जब आप r बड़ा होगे तो e जो है वो आपका down होगा और down होते होते अगर आपने r को बड़ाते बड़ाते कहां ले गए बहुत बड़ा कर दिया बहुत बड़ा तो e बहुत छोटा हो जाएगा बहुत छोटा कितना तो r अगर infinite की तरफ ले गए तो e छोटा होते होते 0 की तरफ चला जाएगा बट not 0 है टेंस 2 है तो graph कैसे बनाएंगे तो graph में अब देख लो बच्चों एक तो होता है और e versus r graph बनाना है तो r 0 तो e infinite r infinite तो e 0 तो दोनों तरफ ही टच नहीं करना है ऐसे आपको शेफ बना देनी है टच दोनों साइडी नहीं करना इसको क्योंकि यह टच होगा इंफिनिटी पे जाके यहां पे r equal to 0 से major कर रहे हैं तो यहां साब दिख रहा है कि e proportional to 1 by r square है तो यह तो हो गया e और r में graph अच्छा e और r square में बनाओगे तो भी almost ऐसा ही बनेगा बस उसका नाम rectangular hyperbola हो जाएगा तो e और r में बनाओ या e और r square में बनाओ inverse proportion ही आएगा तो almost shape ऐसी बनेगी पर कहीं बार बच्छो एक्जाम में यह भी पूछ लेता है कि e versus 1 upon r square का graph बनाओ e का graph बनाओ 1 upon r square का recording तो इसका मैंने previous lecture में graph बनाने का concept आपको समझा आए था जब force का 1 upon r square के साथ बनाओ था तो यह था है बच्छो kq upon r square formula तो मैंने आपसे का था इसको ऐसे लिख लो बच्छो e equal to kq into 1 by r square फिर मैंने का था जी जी इसके बीच में आपसे graph बनाओ रहा है नो उनको बट्टा circle करो बढ़ ले formula में भी उनको circle करो जी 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 इसके बीच में आपसे graph पूछ रहा है उनको circle कर लेना है बटा फिर आप x y axis बनाओ अब उस axis पे उन circle की हुई quantities को लिखो जिनके बीच में graph बनाना है तो e को यहां लिख दिया बटा और 1 by r square को बच्छो यहां लिख दिया अब आप marking करो कि आपने y axis पे क्या लिखा है तो यहां y लिख दिया और आपने x axis पे क्या लिख दिया अब circle पे power देखो तो power कुछ नहीं दिखती है तो वो 1 ही मानी जाती है तो y पे भी 1 x पे भी 1 और यह multiply में constant है तो y equal to mx graph बने का जो कि कि straight line होगा अब देखो बच्चो इसमें दो चीज़ है कि अगर यह मालो जो slope 20 का पहले बाद तो y equal to mx straight line passing through origin होता है तो यहां पे slope जो है वो kq है अब k तो हमेशा positive होता है लेकिन यह जो q है इसके पास दो संबावना है यह positive भी हो सकता और यह negative भी हो सकता अगर magnitude है तब तो हमेशा positive होगा लेकिन वढ़ना positive negative दोनों हो सकता है तो देखो अगर q positive होता है तो y equal to mx straight line passing through origin बनेगी जिसकी slope positive होगी तो यह वाला आपकी y equal to mx वाली straight line graph बनेगा और अगर negative होता है तो फिर यह वाला बन जाएगा इदर negative slope बनेगा उपर वाले जोन की graph जब आपका q positive होगा मतलब small q greater than 0 होगा और यह वाला कब बनेगा जब q आपका less than 0 होगा मतलब negative होगा यह तो हो गया कि q का positive negative का हिसाब से पर graph straight line बनेगा फिर कहीं बार ऐसे बोल देता है कि q1 q2 दो दे देता है यह तो simply हमने समझ लिया यहाँ पर कि इस तरह से ग्राप बन जाएगा लेकिन कहीं बार बच्चों q1 q2 बोल देता है तो थोड़ी समस्या होती है बच्चों को इस और अगर q negative है तो नीचे वाले zone में रहेंगे यहाँ रहेंगे हम slope negative होगा कैसे होगा negative इस line को अगर आप इधर graph बनेगा नहीं वेसे इस line को आप आगे भेजो तो आप देख रहे हो यहाँ पर यह angle 90 से चोटा बन रहा है और यह 90 से बड़ा बन रहा है positive x x से measure करते हैं बच रोकू लाम तो दो positive दे जिसमें जो ज़्यादा बड़ा होगा magnitude सा slope ज़्यादा रहेगा तो यह q1 हो गया और यह q2 हो गया इसमे q2 जो है वो q1 से बड़ा है magnitude wise ऐसे ही इसमें भी हो सकता है कि हमें एक line और बना देते हैं इतर तो यह q1 हो गया और यह q2 हो गया अब steepness कैसे चेक होती है जैसे एक बोल यहां रखो तो लुड़क के तेज आईगी ना ऐसे बोल यहां रखो लुड़क के नीचे तेज आनी चीए तो slope ज़्यादा किसका है इस वाले का q1 q2 में तो q2 भले ही negative होगा बट magnitude wise वो बड़ा है q1 से तो more steep बनेगा इसका तो इस तरह से आपको graph में दिक्कत नहीं आनी चीए अगर positive है तो उपर graph बनाने है जिसका magnitude ज़्यादा उसका उपर रहेगा graph दूसरे का नीचे रहेगा और negative तो इस तरह से तो I think आ साथ आपको काफी सारी concept या मिले होंगे जो कि हमारे आगे यूज होंगे बच्चों इसलिए मैं अच्छे से आपको चीज समझाई ग्राफ बनाने का यह जो concept circle करके इसको एक बार अपने mind में वीडियो को एक दो बार देखके बिठा हो ताकि physics में कहीं भी graph बनाने में आप बात करेंगे और उनके questions को solve करेंगे thank you so much बच्चों for watching this video please like करो share करो subscribe करो करता कि जोस बना रहे है वीडियो बनाने में thank you